बल चुटकेो बंदन परे कच्छूना होत उपाए कोह नानक अब ओट हर गजज्यों होहो सहाए बल हुआ बंदन चुटे सब किछ होत उपाए नानक सब किछ तुम्रे हाथ में तुम ही होत सहाए वाहि गुरुजी का खाल्चा वाहि गुजी की फते साहिब श्री गुरु परंग साहिब जिदी हजूरे भी जुड़े बैठे सद्ग्रु जी दा अपना आप गुरु खाल्चा साथ संगत जी ओ पिछले लग पर दो कैंटे तो तुसीं आज जदा दिन जिड़ा के मूल नानक शाई करेंडर दो हजार तिन मताबक संजनेल सिंग जी खाल्चा पिंडरा वारे अदा शहीदी दिन इलाने अब एड पिछोकर साड़ा शातर दुश्मन साड़ी बे इमान लीडर्शिप ते अंदी रैयत ग्यान विहुनी पाए परे मुर्दार इस वर्तारे वारी कौम इस सब नो दो सिखी दे बहुत महान स्कॉलर्स तो सुने बेशक बहुत वार गलन दा दोहरा हुंदे ते इस गलन भी त्यान रहे के ए दोहरा जरूरी वे हुंदे जदो असी सिमरन दिगल करदे शबद समरन चुआए जेस ता मतलब याद करने याद उस चीज नो किता जान दे जिस दे पुलन दा डर हुंदे मुझे ऐसी वाहे गलू शबद नो याद करदे हैं और उस दा समरन करदे हैं ते बहुत वार आडे द्वारे दा परबाव जिस तो असी माया दा परबाव कालजुक दा परबाव और इस किसम दे शबदान अर संबोदन करदे हैं उस दा ही नतीजे है कि असी बार बार अपने आपनों याद करवान दे हैं कि ओ महान करता ओ निर्पाव निर्वैन रंकार हैं एही समरने ते जदो ए विश्वास लगातारता दे नाड बन जान दे ते फिर गुर्मुख रोम रोम हरते आवे वारी अवस्था बन जान दी बेशक साड़े गातरे किरपाने बंज ककारी रूपे पर जे इस गाल दी याद दहानी ना हुए कि गातरे किरपाने ते जमें वीमी सदीदे महान सिक संद जनेल सिंजी खाल सापिंडरा बाड़े जो दो किरपान दी व्याख्या करदे संद ताए केंदे संद के ए दो शब्दां दा सुमेले किरपा ते आन किरपा उस लंकार दी बक्षे शे उस लंकार दी उस आनू देने क्यूंके इस गनstill गवी त्यान रहे कि लगपक सत हजार साव दे मनुख़्ी दिहास तन्वार दे जोर नाड़ एक कबीला दूसरे नू जितदा रहे एक नेशन दूसरे नू जितदा रहे वदीया हत्ैरा दे नाड़ कटिया हत्यरा मारे जानदे रहे जोरा वरा ने सतीवीं सो अपने गुलामा नो मनाये और इस गल नो साड़ी जबान दी इस एक्सप्रेशन ने दुनिया मन दी जोरा नो कोई पुछे नाकम जोरा नो दे रूच एजडी विजडम है इस नो उपनाये पर इते गुरू ने जदो असी करपान दी गल कर दें और मैं समा सीमा दावी त्यान रखांग है तांके जड़िया चीज़ा अल्रडी डिसकस हुईया ने कहिया कहिया ने उनादा दोहरा ना होए पर कुछ गला ने जबे सिंबालिजम दी गल किती है और डाप्टर टिलो ने बड़े खुबसूरत अंदाज दे विच आम बोल चाल दी जबांच और ये बोल चाल दी जबांच जिन इच तुसी शुरूतिया नो भी इन्वाल्व करते हूँ ते गुरू नानक साब दा ये फुर्मान याद आरे है सी जब लग दुनिया रही है नानक किछ रही है किछ ए डायलॉग है डायलॉग सिर्फ केंड दी गल नही है डायलॉग सुननदा नावी है ते दुनिया दे विच ये विचार जिसले शबदा जसी सेमिनार जाहूर डिसकेशन वर्त दे हैं बड़ा खुबसूरत ना जदो असी गुरुगरंद साहिब जी दी पाणी सिद्ध गोश्ट पढ़ दें ते गोश्ट उस पुरातन पंजाबी दे विच ए विचार चर्चे ते जदों तुसी सिद्ध गोश्ट पाणे जेसला बहुत काट इंटरिप्रेट कीता जान दे कथा बाचक भी उसनों हाथ नहीं पहुंदे पर मैं समझे दे भी आज जवें कोई असी राम देव दे जार च फसें हैं कोई जंत्रियां मंत्रियां पंत्रियां बाड़ें दे जार च फसें ते फिर जे इना सब दी आइडियोलोजी नो विचार तारा नो समझे ने ते सिद्ध गोश्ट नो समझना बड़ा जरूरी है उस डिसकशन और उस डिसकशन दा आगास के में हुंदे प्राग्रेस केवे कर दी है और एक दूसरे दी ताकत दूसरे दा बेस कि है पाई गुरदास ची ने जो कुछ उस दे नार जोड के लिखे है उस सिद्ध गोश्ट नो समझन जो होड़ भी मदद कर दे ज़ों के सिद केंदें हैं के सिद पुच्छन सोन बाले है कौन शक्त तुद इत्हा ले आई उनो बाले है बालक नो केंदें नो ये वी पैटनाइजेशन होंदी है बहुत सारे तुसी प्रकार सिंग बादल दी ज़त प्रेस क्राउंफरंसा लेखियां होंगी हैं जदो उस न नूँ गालती नूँ खत्म कर देओ, ओस दा वजूद खत्म कर देओ, पुछन वाले देओ, और इशु नूँ साइट ट्रैक कर देओ, ते सिद्धा दे ये टेकनीक है, कि वो गुरु नानक नूँ बालख कहा रहे हैं, कि ए बच्चे, कि भी तू इत्थे क्में आएं, ते उस विचार चर्चा, गोश्टी दे महौज, गुरु ग्रंद साहिब जिदी गोच बैठे हैं, ते होन गुरु नानक साहब दा जवाब है, सिद्ध पुछन सुन बाले है, कौन शकत तुद इत्थे ले आई, बाबा आखे, नात जी, बाजो सचे नाम दे, होर शकत असाथे ना ही, हुन एक रेवरेंस के जे उन्हें पैटनाइज कीपता है ते गुरु साहब उन्हों नात जी कहने ने, कि नात जी, क्योंकि डायलोग ने अगे चलने, ते फिर सिद्धा नूना दी आउकात भी दखानी है, ते गुरु नानक साहब ने उस सिदाहत ले कार दते हैं, क सारे छपे अंदीर पलोओ, कि एस सारे होराईजों दे उत्ते हैं, एस सारी सिद्धी दे उत्ते हैं, ए ओ सूरजें, जिस दे सामने हुन रात नहीं हैं, कोई काड़ी बोड़ी रात नहीं होएगी, कोई तुंद नहीं होएगी, कोई हनेरा नहीं होएगा, ए ओ शेर है, सिं दी है ना तीरतर हुआ है उन ए जड़ियां फांडेशन्स ले किती हैं कि बाज जो सचे नाम दे होर शकत असाथे ना ही ए विचारतारा सिद्धी उस इन रंकार दे ना जोड़ दी है ते उस इन रंकार दी बख्षिश चो किरपान निकल दी है और एगाल सिंबॉलिजम अगे इन बड़ा इंपॉर्टेंट है सिख राज दी गल और अज दे कॉंटेक्स मेरा ख्याल है भी एकती साल बाद सानो अपने आनो ये समझान दी रोड नहीं है कि राज शक्ती क्यों जरूरी है ये राज शक्ती ना होए तक की हाल होंदे जो अज साठा हाल होया हुए ए उस र राज शक्ती दी होंदतों बिना ही होया है लेकर जदो पहला सिख राज काइम होंदे और उस दिन नो असी सेलिबरेट कीते है पिछले मैई दे महीने चापड़ चिड़ी दी लडाई नो ते चौदा मैई सरहांद फते नो ते जड़ा पहला सिक्का जारी होंदे उस दे उत आज घौबिन सिंग शाहे शाहां फजल सच्चा साहिब असत के एए असी सिक्का दो जहाना दे मिश्चलाया सिक्का जद बर हर दो आलम तेग नानक वहब अस्त सेलिज़ी जडी तेग है तलवार ने ऐगुरु नानक दी हुन गुरु नानक साँभी तलवार उना दे अज़ाबी जो सोटे हैं नों फञेने सी पाई गुर्दास ची दी टैस्टिमन नहीं हा उना दे हथ सोटे हैं लेकं ओ सिक्ख सिक्का सिक राजदाए याद करवान दे के एजड़ा राज है पुलिटिकल पावर है एसदा अदार गुरु नानक दी तेग है गुरु नानक दी तलवार है गुरु नानक दी करपान है फते गोबिंद सिंग शाहे शाहा फजल सचा साहिबस और जड़ी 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 फते है इस शाहां दे शैंशा गुरु गोबिंद सिंग साब दी बदावनत दी हुण उस तेग नों जिसनों गुरु नानक ने हच च फड़े है गल किला बंदिया दी हम दी बहुत वाद जून चुरासी दे हवाले नाड दुश्मन और उस दा ज़र खरीद मीडिया दर्बार साब दे किला बंदी दी गल कर दे के अंदर किला बंदी सी थ्री टायर फायर सी उत्तू आरे सी विचकाई हो आरे सी थले हो आरे सी उन राज शक्ती दी गल जेड़ी विचार तारा नो जवे अफजल हैसन दावा ने पंज सदियां दा वेर कमाया दी गल दे नाड जोड़े उन इतर ओक किला गुरु नानक साब उसार देने जिना दे हथ किरपाने जिना दे हथ ते गे ते उस किले दी गल सानु गुर्बाणी दे विच पाई सता बलवण याद करवांदे ने नानक राज चलाया सच कोट सतानी नीम दे के ए गुरु नानक ने राज चलाया राज दी शुरुआत किती है जेस दा किला सच दे नानक राज चलाया सच कोट सच दा किला सतानी नीम दे एइस दी नी明 बड़ी पुख्ता है इस दी नी明 बड़ी मजबूता इइस दी नी पतार विच्छ अब चल नीम तरी गुरुनाटिक निथन चड़े सवाई उन इस पतार दी नहीं वाले साच दे किलेच हाथ चो किरपान जड़ी गुरुनानक दी बख्शच दे नाले ते इस गल दी याद दहानी रहे के फिर उस दे नाल शबद जुड़ा होया आन अबक दी गले स्वेमाण दी गले हिमर राइट्स दी गले डिगनिटी दी गले ते गुरु नानिक साथ भी बाणी बाबर दे हमले देना जिसनों बाबर वाणी फिर गई कोईर ना रूटी खाये सी पढ़ दें के बाबर दी जडी ओस दा ओर्डर है फर्मान है हुन ए चार चफेरे को मरे और ओ किसे नू इवन शेजादे नू कमरा नू रूटी खानी भी नसीब नहीं है गुरु नांक साथ दे लगपक पंच शबद दो तिलंग राग दे विच तिन आसा राग दे विच स्पैसिफिकली पंदरा सो एक्की दा जड़ा बाबर दा सैद पूर दा हमरे जिसनों वसी एमनाबाद भी केंदे हैं ओस पर थाये ने और उस दे विच जड़ियां करना अज विचार दीनाईयां ने उन्हां दाए कोई नमियां नहीं ने जदो सानु साधी खास परंप्रावारे इस पासे बाँ तो उर्दे ने कि जी ये सियासत था बड़ी गंदी चीज है एक गंदे आदी गाल ने है एक पॉलिटिक्स था मतलब भी पॉलिटिक्स है एक ट्रिक्स ने और ये ता सानु नाम से मरंटे नाल जुड़े हैं और जे ऐसी इस नाल जुड़ जाईए ते राज आप पर ही आजाएगा राज कोई मिल जाएगा है खाल से बन जाएए खालसतान आप बन जाएगा इस किसम दिया है और जे दुसी ना देन बाड़े हैं दा जाएगा मंदर दा सकेर पाओ ते बहुत सरे इपगोड नजरांगे बहुत सब्सक्राइब नजरांगे और अपनिये आप इस कारते नाक संगता देन जरांगे उन्हें जड़े तिलंग आगा और आसाराग्ठ जुर्मा दा शबसी पतर पड़ते हैं कि पाई के मैं खुरासान खसमाना की या हिंदोस्तान डराया जाए इत्ती मार पही कुर लाने की दर्द ना आया और भी कैके मुसलमानियां पड़े कतेपां कष सिनाती होर हिंदवानियां एपी लेके लाएवे लालो पर जड़ी गन इस विचार देनाड मैं जड़ा उस चो नुकता है विचार दीन ले आंदे के गुरू साभ याद करवान देने कोटी हूं पीर वर्ज रहाए जां मीर सुने आता है थान मुकाम जले मिज मिज मंदर कुछ कोयर रवाय को मुगल ना हुआ अन्न किनैना पर चालाया कि हुण उदो भी एस स्पिरिच्छल किसम दे लोग कोटी हूं कोटी हूं मिलियंस भी इस किसम दे बहुत सारे ने जिना ने इस गालते लई पठाना नो इबराहिम लो दी जिड़े पठान राज कर दे ने त कोरा केड़ा वैपन हैं उन्हादे कोड़ तुबखाया बंदूक है इनाधे कोड़ हाती ने पर हुने सारा सो गॉड़ रिलिजिस पिरिच्छल तब गए उन्हानु रजरे हैं उन्हानु मना कीता पठाना नो उन्हान ने कया जिए तानु ए अगी तुभक फेरकी हो गया वदिया थे आरे हैं असी देखियो इदना दे मंतर पढ़ांगे पंड़त भी कटे हो गए उना दे पीर भी कटे हो गए के जो ही इंडस दरिया टपे है क्योंकि काबल तो बाबा जड़ा बाबर हो आया खुरासान वाल गया हुथ तो डफीट हो ए खुरासान खसमाना किया इत तैद करदता थान मुकाम जले बिजमंदर मुचम्च कोहरा है टूटे टुबडे करके जिन्न ने कमर सी प्रेंसी सडका देओत उत्ते और गुरू साफे उनकिया सी मास पुरी विच आक मसूला है Zhास के गुनगावे नानक मास्पुरी विच आख मसूला मास्पुरी है जिते चार चफेरे हिमन फलेश दी बदबो है कि मैं एस्च खलो के गाल कह रहे हैं कि गुरू साब ने याद करवाया कि पाई कोई भी जड़े ओसमे कोई इनादा कोई इसके समदी गाल कामयाब नहीं होई और इंदा एक गुर्वी याद करवाई कि जड़ा जुलम दे उत्ते खलोती गाल हुंदी है जुलम दे नाड इक ज्यादा जुलम करके दूसरे नुन दबा लेंदे जम कर मुगल चड़ाया कि यवारे काल पुर्खदी भी वड़ी खेड हुंदी है पर इस गाल दी याद तहानीवी करवाई के आण 78 जान 97 होर भी उटसी मर्द का चेला सच की बाणी नानक आखे सच सुनाए सी सच की बिल उन्हें मैतान समीद है भी नाय कोई शेरशा सूरी नू के के जू हमाईयों नू हरा के मर्द का चेला आए गए के नाय ये सरदार भगी हिलसिंग लई है के ज जिसे अदार दे उत्ते वी साल पंथ देनार एक के दे केंड ते इना वड़ा तो रो होया है के संद जर्नाहिल सिंग जी खाल साप पंड़ा वाड़े चड़ दी खराचने के जी 78 जो आए ने ते हूरों जिड़े ने 84 ज निकल गए ने 97 फेर पर गड़े ढोंगे पर आजे राने ने एए इमें ने आण जान वाड़े ने और जुर्म वाड़े नो जवाब अल्टीमेटली उसे रबदा कोई नवाजया रबदा कोई वड़ाया बंदा खलो जान दे कौमा खलो जान दिया ने और उना दे राज नो चलदा करदन दिया ने और एही गुरु केंदेने के मैं सच दी गल केंदे और उदों केंदे जदों सच सुनोन दा वेड़ है अज असी 31 साल पेला शरी दर्बार साइब शरी अकाल तखत साइब ते सैंती वोर इतिहासक गुर्दवारेंच पार्ती फाउज दे टैंका तूपा दे हमले दे समने छातियां तान के खलो के सच की बानी दी समझ वाले जिनानू गुर्बानी दे इस फर्मान ने पूरा सरशार की तैस के गगन दमामा बाजेयो परेयो निसाने काओ खेत जो मांडेयो सूर्मा अब जुजन को दाओ सूरा सो पहचानियं जो लरे दीन के हेत पुर्जा पुर्जा कट मरे कभू नचाड़े खेत उन्हा योद्यानूसी याद कर रहे जिनाने अकाल तख़द हर्मंदर साब तो चुरासी कदमा दी बितते दिली तख़द तो दो फुट उच्छा तख़द ते ओ तख़द जेस दा पहला हुकम नामा छेवे पात्शा ने एदतासी वदिया जवानी वदिया खोड़ा वदिया शस्त तजे इस गाल दे मी मैं याद दहानी करवाँ कि साठे पंथ दे पहले दो टाड़ी पाई नथा ते पाई अबदुल्ह एक पिंड सुर सिंग दे एक सुर्टान विंड दे उन्हा ने जड़ी पहली वार उस उते लाई उस दे शबद ये सन उस दो तनवारी बतियां एक मीरी दी एक पीरी दी एक अजमत दी एक राज दी एक राखी करे वजीर दी पग तेरी की जहांगीर दी उन्हें एक गल अजमत आन अणक ते इस दे ना जुड़ी किरप और एक किरपान दा कांसेप्ट जदों तक सिक्खा नो याद रहे उदों तक सिक्ख कदे अराम नार नहीं बैठा अठारवी सदी एस गल्दा सबूते के बेशक सिक्खा ने कोड़ें दिया काठिया नो अपना कारबना है मुठी पर छोलें आते गुजारा कीता है वेड़े दिया हकूंता है बेशकु मुगल हाकम सान अफगान ताडवी सान पता पता सिंगा दा वहरी एम हौल सी लेकन इदे बावजूद सिक्ख ने इस करपान मुझे लिए असी शब्द सिरी साहब इस्तमाल कर दे बदवार अज साड़ी विचार भी से चली गई अर्दास भी साड़ी रिच्योलिस्टिक बड़ी रिश शब्दा ते जरूर फोकस करिये जेड़े साड़ी पुलिटकल सौवर्निटी दी गल कर देने जेड़ी इस आन अनक दी जामन किरपान हत्यार बंद लड़ाई दी गल कर देने ते जेड़ी साड़े समुच्चे आज असी ती मिलियन दी गिड़ती है के असी समुच्चा पं तहां तहां रच्षया रियायत के जिते जिते भी खालसे है है अकाल पुरुक उना दे उत्ते अपनी प्रोटेक्शन रखो उना नू रियायत दियो कंसेशन दियो जहां जहां खालसा जी साहे तहां तहां रच्षया रियायत देग तेग फते बिर्द की पैच पंत की जीत शिरी साइब जी सहाए खालसा जी के बोल बाले। उन तुसी शोमनी के मेटी दी। इंटरपटेशन भी देखोगे, अर्दास नहीं छापी हुई। तो शिरी साइब जी सहाए नू उन्हाने इंग्रेजी चाही लिख्या। ओ सौड आई सीक दाई प्रोटेक्शन। इंटरपटेशन भी देखोगे, इंटरपटेशन भी देखोगे, इंटरपटेशन। बैटियां बत्का, जनादा शिकार सब तो सौखा हुंदे, पुलिटिकल पावर सी 1889 तक साड़े कोड़, और एक हाल बड़ी जार है, कि मारजा रंजीत सेंग जना ने कोई नूर हीरा भी हासल कीता, आइटी मेटली शाष जो रादी बेगम तो, और डोड़े दे नाड़ बंदेशन। और एक हाल जना उना पुछी जान दी सी कि में हासल कीता है, तो स्वाड़ वाल इशारा करके कहन दे सी एस दे बालबुते, उन जार है कि जनादों तक साड़ी आइडियोलोजिकल कलेरिटी सी, साड़ी सिदान तक कोई कन्फ्यूजन पंबड़ पूसा नहीं सी, और ए अठ ने लाए, जाए जाए बेहें, जमीन मा तहते हैं, तक्त बनाए, कि सानु पाथशा ही सद्गुरू ने गत्ती हुई है, असी हर कोड़े दे हन्ने नार काटी नार, जिते सिख बैठे है, ओ पाथशा है, ओ सौवरन है, गुरू नो सचा पाथशा है, ट्रू सौवरन है, क्य पाथशा तखते बैठे ने, उना दे सिरते चौर चुल दे, उना दे उते कैनोपी हुंदी है, चाननी हुंदी है, सो सचे पाथशा सत्गुरू ने, लेकन दुनियावी पाथशा ही, और एगल याद रहे, पाई रतन सिंग पंगुदा जिकर हो रहे है, याद करवाया है, क कि मैं इना गरीब सिक्षन, जिनादी जात, वरन कुल दे, विच कदे सरदारी नहीं है, मैं इना नों सरदार बना रहे है, मैं इना नों बात्शा बना रहे है, इना नों सावरिटी दे रहे है, एम एनी प्रोफेसर लिपूरें से ने किया है, ये तुर्ती आजाद सत गुर जमू दे विच वापरे है, शिरियकात खथायते, छे जून दे समागम दे दौरान वापरे है, इक गाले इस चो बड़ी जार होके निकल दिये, के दुश्मन दा यतन हुंदे, के तोहाटे नाएक नू खलनाएक बना दता जाए, जेलसी बाबा बंदा सिंग बहादर जिना न भी कही था, बंदा दा बैंडिट लटेरा, इस किसम दे शब्दा दे नार से बोदन कीता है, ते आज जसी देख दे हैं के कि में एकती साल हकूमत दा जोर रहा है, के संत पिंडरा वाड़या नो में स्ट्रीम जा मुख तारा सिक्की तो वक्रा, कोई होर दैशत गरत दोरे इस किसम दी विचारता रहना जोड़या जाए, उन्हा दी आवाज दो मिफल करन दे लई, कि में उन्हा दे चड़ दी करा जोर दी गालनों जड़या है, ओ तुम आया गया है, किस तरीके दे नार पंजाब दे विच सिस्टेमेटिकली एक तो बाद एक नसल कुशी कीती इक वार फेरे दसे कि इदे बावजूद अजेंसियाने इक अती सालाच एक तो बाद एक नसल कुशी कीती है, एक तो बाद एक हथियार चड़क के अनिती दा साम दाम दंड पे इद बार कड़े है, पर इदे बावजूद ओ आवाज जड़ी कदे पंजाबी फिजाच उन् ने, मंगा मंगिया जान दिया ने, हक ले जान दे ने, और एक रिमाइंडर बार बार, खालसा जी, शहीदा दे खून दा हक लेने, और आज जड़ो जमू कश्मीर दे विच, ओही सरकारी तंतर, जट थे आज बीजे पी नंबर टू पार्टी दे तो और ते, जमू और बहते हनों पुल गे है के शिब सेना दा जनम, उस जम्मू शेयर दे विची, ओ करन सिंग, जड़ा गुलाब सिंग दा डिरेक्ट डिसेंडेंट है, ए जड़ो विश्व हिंदू परिशद दा प्रेजिडेंट सी, जम्मू शेयर दे विचे शिब सेना बढ़ाई गे सी, जे उना ने इस गल नो उस गदारी दे, उस पाट नो अगे तो रहे है, ते फिर गुरू के लाड़ ले, सिंग ने नभी दसे है, बेशक सिंग शहीद हों दे, लेकन इदे बावजूद उस दे मिर्तक सरीर नो शिंगार के, उस दे सरते कलगी लाके, जम्मू दे हास्पिट जवाना ने मार्च कीते है, यह मैसेज देता है हुना ने, कि ए सोच मरी नहीं है, अजवी संथ पिंडरावारे, एकती सान बाद भी अपनी उससे ही डाइनमिक्स देनार, उससे ही खालसाई सोच उसे विचार तारा देनार, सिक पंत दी, जवानी दी, अगवाई कर देने, और एही मैसेज छे जून दे समागम चुबी सामने आए, इस अनू डर सी मही दे खीर ले देना तो इस चल रहे हैं, जिस तरीके नार, शिव सेना ने एस मौके दे उते, किसे मंदर दे मिच हवन करान दी बयान बाजी कीती, जवे जिला पट्याना दे, एक टोल बूत दे उ नो रिलीस कीता है, जिवे अमरसार शेयर दे विच हाल गेट तो दरबार साब तक जिड़े ने फ्लैग मार्च करवाए गए और जमू दिया कट्रावा नो अदार बढ़ा के पंजाब दे विच एडिशनल फोर्से सदियां गही है, जो सानू सी के इना ने कुछ ना कुछ तक साइब दी, उस हदूच समागम नो रोकन लई, कौम दी सावनिटी दी गल नो रोकन लई करने, और जे तुसी लेटेस्ट खबरां देखिया हों, कि किस किसम दी गुंडा गर दी, टास्क फोर्सराई करवाई रख गई, कि मैं नौजवाना नो बेतहाशा मारया गया, उ और दो दर्जन तो ज्यादा नौजवाना नो बार पुरस्वियां वेनज बढ़ा के उन्हाने गृफतार कीता है, ए इस गाल दी, अकों गाल नो तोर दे, के हून हकूमत नो सिदी फाज पेज के साथी स्वावनिटी दा ओ परती का का तखत ओस्ते कबजा करन दी लोड नह हैं, उन्हाने ओ प्रॉक्सी वार जड़ी के ओ अफरीका दा एक प्रोवर्ब है, कहानी दे रूप में जुड़ा हूए है, कि क्यों एक जंगल जेस ते द्रख्त जड़े ने, ओ एक दूसरे वाल देख के बड़े मांच ने, ओ लकड़ हा रहा आंदा हूनों के तू साड़ नुकसान नहीं कर सकते हैं, पर जिस दिन उसे एक द्रख्त दा ओ डंडा बढ़ जांदे ने, ओस कवाड़ी दा, उसे जंगल दा द्रख्त ते फिर ओस कवाड़ी ना एक एक करके सारे द्रख्त वड़ दे, तो आज साड़ा हा नहीं है कि हकूमत ने, ओ बाबा वार फियर ह हुए, ओ पुलिटिकली किस तरीके नाड अज बादल कोड मा समुची कौम दिया, इंस्टिचूशन दे उत्ते हावी किता गया है, कि मैं साड़े तख्त सहबान दे जते दार, साड़े ले हमेशा ही तख्त साड़े सौवंधी दा पर तीक ने, एसले ही तख्तां दे उत्ते शस्ता रखे जान दे, और इस काल दावी ते आन रहे हैं, जो जून चुरासी दे हवाले नाड गाल हुदी है, किसे भी सिंग ने हर्मंदर साइब दे अंदर पुजीशन नहीं ले, कोई भी अंदरों फायर नहीं होया है, इस गालनों इतिहासक तात्वनों संक पिंडराव पाड़े साथी योदे चंगी तरह समय दे सन के अकाल तखत तखत डिफेंड कीते जान दे, इस अकाल तखत नो कदे, शहीद पाई गुर्बक सिंग ने अपने ती साथी सिंगा दे नाड डिफेंड कीते, जेस्ता जिकर अबदाली दे नाड आए हिस्टॉरियन ने वी कीते इससे इतखत दी अजमत दे लेई बाबा दीब सिंग शहीद आके एस हरमंदर साथ दे पर करमा दे विच उना दा सी सा के टिके ऐसी एतखत दी गल, हत्यारा दी गल, सौवरिटी दी गल, जूजन दी गल, एस सिखी दा इंसेपरेबल हिस्से पर जिस किसम दी आज सिखी डि किती जा रही है, जिस तरीके देनार अकाल तखत दी इंस्टीचूशन नो बादल के आँ दी फैमिली जगीर दी एकस्टेंशन बढ़ा दता गया है, जे इस रुजान नो चैलेंज ना किता गया है, और एक हम कोई नमी नहीं है, पहला भी हकूमता दाई यतन रे, जे अरू की वरतारा हुंदा रहे है, सिंग सबा लेहर चली, मूर्तियां उते फिर भी पहिया रही हैं, पर एक वाक्या ने कौम नो हलून के रह दता ऐसी, कि अच्छा है, साड़े अकाल तखत दा इस तरह मिस यूज है, तकी कारण है, कि आज जिस तरीके देनार अकाल तखत साहिब नो मिस यूज किता जा रहे है, सिखी सिदानता मीरी पीरी दे कांसेट नो डायूट किता जा रहे है, सो ए गल सानू या तहानी करवां देए, कि जित्थे असी शहीदा दे खून दा हक लें दी गल दोहरां दें, पर आज साड़ा वड़ा हिस्सा जा गफलत दी नीद विच सुता हुए, जा ओस ने कुछ ना करण दा मन बढ़ाया हुए, ओस दे ले यू हत्यार बंद संगरश नो ही, जड़े ओस चों गलती गटण दा यतन कर दे, बेशक एक तो बाद एक यतन जड़े लोग के कहन देने, कि जी हत्यार बंद संगरश फेल हो गए, और मैं कल असी प्रोग्राम मंडे थू फ्राइडे टीवी 84 ते करते हैं सचो सच, और आज़ दा है सारा सेमिनार भी टीवी 84 डाट टीवी ते लाइव ब्राडकास्ट हो रहे है, कुल दुनिया पार दे विच एस दाएक अपना नेटवर्क है, ते अकसर बहुत सारे सवाल पुछे जान द दे ने और एक ने पिशले काली पूने तो एक टीव में लिखी, उन्हें कह जिए जड़े लोग केंदे ने अत्यार बन संगरश फेल हुए है, एक उनी दासले के पंजाबी सूबे दा संगरश भी फेल हुए है, सतवंजा हजार ग्रफतारियां हुए है, करम्युद मोर्च दो लग पैंती हजार ग्रफतारियां हुए है, ना तो अड़ा पंजाबी सूबा मुकमल हुए है, ना पानियां ते तो अड़ा कबजा है, ना पंजाबी बोल दे लाके, ना राज तानी, दो लग पैंती हजार ग्रफतारियां है, इसलहीं सी के फैडल स्ट्रुक्चर बढ पारदे विच अनांदपुर्दा मता फैडल स्ट्रक्चर दी गाल करदा सी इना वड़ा जेड़ा पीसफुल मोर्चा सी उधी फेले और है तो उधी असी गाल नहीं करदे असी वापस आम्ड स्ट्रगल तो कड़ के किरपान तो दूर करके कोई होर रस्ता अख्तियार करना च इशा के सरबलो ग्रांथ देने जा साड़ी प्रमप्रा देने दो तिन गल्ला बड़ियां सपष्ट ने उना दे विच पहली गाले बड़ी सपष्ट है के राज बिना नह तरम चले हैं तरम बिना सब दले मले हैं यह उजे स्कॉलर भी ले जिना ने इस तुक्द भी अर्थ ऐसा पुठा मरोड है कि उतानू राज तो ही बजा दा और एक गाल जार है कि पुलिटिकल पावर तो बिना जेत उसी सरबातदा पलावी करने हैं उस सरबातदा पला की है इना पुरका जसी रहन दे हैं कोई वैलफियर स्टेट्स ने यॉर्प दी है ये बेशक कैप्टलिस सोशलिस्ट सोसाइटी है थोड़ी जी सोशलिस्ट ज्यादा कैप्टलिस्ट पर असी सरबातदा पला की है हार इक कोड़ एजुकेशन हुए तो हानू अपड़ा में ताना मिले हार इक दे कोड़ सेथ सहूलता हो बिना जात रंग नसल तरम जेंडर दे वितकरे दे हार इक दे नार बराबर दा सलूक हुए कोई किसे नू एक्स्प्लाइट ना करें कोई किसे दी हैजिमनी दूसरे दे उत्ते लागू ना करें और यह ओ आइडियल स्टेट है जिसनू गुरु अरजन साब ने डिफाइन कीता हुए गुरु गरंत साहिब बड़ी सपश्टा दे ना भी कार दा हुकम है रिंजाना के दने तंग करन पै कोई ना किसे रिंजान दा कि कोई किसे नू तंग ना करें सबे सुखाली वुट्धी है सारे सुखी वसंड हुन हुआ हलेमी राज जीओ उन एक टांसेप्ट पुलिटिकल पावर दे पर जे तो हड़े कोड पुलिटिकल पावर नहीं हैं ते सरबात दा पलाक में हुए गया जे पुलिटिकल पावर नहीं है ते ओ सिक प्राउड सिक जिसने सारे पारत दा टिड़ पर है ओस ग्रीम रेवलुशन दी गाल हुंदी है अज हजारा कसान आतम का आदे रस्ते ते तुरे ने ओ पंजाब दी तरती जिस प अपने ऑनर ते अजमत दे लई पंज ककारी सिक वाल देख दी हैं सन के मोडी बाबा कच्छ वाड़या रन जानदी बसरे नू जो बसरा बगदाद घजनी इना शेरां दे विच अजमत विक दी सी टके टके नू आर्बिट बस कार्ड तुसी देखे पंजाब दे विच की स्कूल जान दे आ, कमा ते जान दे अपने आपनो असरक्यत मحसूस कर दिये निए और जे अनिम्प्रॉइमेट दा हाल देखने ने, दूसरे पारट देखने ने, इस सारा कुछ शमने है, तदे इस दा रूट काउज भी लबण दी कोशिश करिये, कि जी दा रूट काउज ह ये है कि जदों तुसीं अपनी किसमत आप करन दा हक किसे दे हवाले कर दन दे हूं पर नादर शाह जिस बारे मशूर है गाल कि जदों उने इस्तारा सो उन्तारी दे विच दिल्ली फटे किती ए सारे परशिया वाड़े और दूसरे कोड़ें दे उत्ते सान ते हाथी इदर ज लगाम फड़ाओने क्या जिदी लगाम नी होंदी ए महावत उन्दे जड़े चलांदे हाथी नू नादर शाओ चाल मार के थले आगए उन्हें क्या जिए ओ नादर शाह उदी सवारी नहीं कर दा है जिस दी लगाम जिस दा कंट्रोर उदे हाथ च नहीं है तो एक बढ़ि गुरु कलगी तर पाथ शादी बाणी नू दोहरां दें ते एनिमी भी डिफाइन कीता हुए जो गुरु साब ने फरमाया है जाब लग खालसा रहे नियारा ताब लग तेज दियो मैसारा जब गहें बिपरन की रीत मैं नक करो इनकी पड़ती बिपर बबे नारे ब्रहमन बाद भी विचार ता रहे जिडि वित्करेते खड़िये जिडि जनम तो ही मनुकनो मनुक नारो नखेड दीये ते इदर वो विचारता रहे जडिए एए के सबना जियां का एकदाता सुमे विसर orbiting जाई एए ओो विचारता रहे जडिए यात करवां दीये के नानक तन कैसं लड़ाई विचारता रामादी है और पंज सदी तो एस ब्रहमन दी विचारता रानू सिद्धा मौकार सी मुड़े है क्योंकि इन्हां कुर सिद्धी पुलिटिकल पावरी नहीं सी इन्हांने वरते है गुरु अमर्दाशी दे विड़े गुंदे मरवाये नू अगे करके अ हाई तार दे पहाडी राजे जे दस्वे पादशा दे जीवन दियां चौदा जंगाने ते लग पक बाराँ जा तेरह एना दे नार और जैसी पढ़ंदा ही जमें डॉक्टर टेलो ने याद करवा है कि जिप पढ़ंदा ही शॉक नहीं ते फिर दुश्मन दी पछार नहीं हैं जफर नाम में दे दोग शेर बड़े एमियत वारे ने जिदे जुनाने औरंग जेबन वेक है कि तुम भी बुतो शिकाने ते मैं भी बुतो शिकाने बुतो शिकाने पर तुम भी बुतो शिकाने ते मैं भी बुतो शिकाने पर तुम बुत परस्त हिंदू राजियां द केन दे उते अनंदपुर ते हमरावर हुए उन एनमी लाइन ता डिफाइंड सी के कौन कि थे खड़े ते फिर जे प्रोफेसर महभू बे केन दे ने के ए बुद प्रस्ता दी राणी जनों जने पाया सरार जो के जड़ा सरार वां जड़ी सुते पैद है और उस प्रीतम दे लेड़े गुरु अरजन साब दे शहीदी दे मौके ओ पूले निंगर ओ नींद दे विच जड़े ने इस सरार ने निगर ले ते फिर पंच सदियां दा वेर कमाया दी गल जार है के सिदे तोर ते पुलिटिकल पावर दी गल जिस फार्मूले नो उस शंक्रा ने इस्तमाल की तैस बुद तरम दे खात्मे दे ले उस खिते चों के पहले शास्तर से मारो अगर बच जाए तो फिर शास्तर से मारो डॉक्ट्रीन दे नारे वड़े प्रहा नौमासता रिष्टा हिंदू से केकता और फलाना टिमका अजवी एक किसीयां पढ़ना एक प्रॉक्सी ये गुरू कलगीतार पाथशा ने याद करवाया ऐसी के राज तो बिन राइटियस नेस्तियां वैल्यूज तरम दियां वैल्यूज अगे नहीं तुर सक दियां तो फिर एवी नार याद करवाया ऐसी के को किसी को राज न दे हैं जो ले हैं निजबल से ले हैं कि एक किसे ने तो अनू ट्रेज रखके तश्टीच रखके प्रोस के राज शक्ती नहीं दती राज ले जान देने राज खोए जान देने राज जडेने ओ कौम अपनी ताकत देनार जे ठारवी सदीच असी मुगना अफगाना दूना नू एक नू दरा खैबर तो पार तके है दूसरे दे राज दी जड़ पुट्टी ते सिरी साहिब जी सहाय सादा आसरस ओ सौड़ आई सीख दाई प्रोटेक्शन और एविबड़ी स्पष्ट इंजंक्शन है गुरू दी शरी मुखवाक पन्यों गरीब नवाज पात्शाई दस्वी शस्त्रन के अदीन है राज जे इंबॉलिजम बार बार सानु याद करवान लेए है कि पाई सौवन्टी पुलिटिकल पावर आन अनक ए उस किरपांदेना आली जुड़ी हुई है जेड़ी तेग नानक वाहब अस जेड़ी तेग गुरू नानक दी है एस सच हक इनसाफता रसता है ए ओ रसता है जिस पर तुसीं बेपत हो के जोंदे हुँ जेड़े इंडिविजियल्स कौमा कबीले नेशन बेपत हो के जोंदे ने ओ हलाल खोर नहीं ओ हराम खोर नहीं और अजदा एकती साल बाद जदो वसीं उना शहीदानों महान नायक संद जनेल सिंग जिखाल साप इंड़ावारे जर्नल स सुबेग सिंग पाई अमरीक सिंग ते सैंक्रया होर ओ योदे जिड़े कले कालतखत साथ तो ही नहीं जुझे गुर्दवारा शिरी तरंतान साथ भीया पर करमंच टैंक ले आंदे गए दूख निवारन साथ प्ठाड़ा टैंक ले आंदे गए गुर्दवारा मुक्सर साह टैंक ले आंदे गए सैंती हो रितिहास से गुर्दवारे आते टैंका तोपा नाड़ हमला और जिनाने स्री साहिब जी सहाय दा आसरा तकदे हैं पुर्जा पुर्जा कट मरे कभू ना च्छाड़े खेत वांग शहीदियां पाई हैं और हजाराओ बेगुना सिक जिड़े गुरू दे दरबार गुरू दे चरनाच बेशक उगरू अरजन साहिब दा शहीदी पुरू दे मौके अमरत सर सी जा पंचमी दे मौके दूख निवारन साप ठ्याड़ा विखे बहुत वड़ाई कट सी उन्हा सारे नों भी अपनी याद चले आईए पर गल शहीदा दे ख सावर्तों असी सर्वाइव नहीं कर सक दे ते फिर पता नहीं किन्नी होर खवारी साड़ी कौम दे लही सानू ढीक रही है पर इक गल जड़ी अकसर मीमी सदी दे महान सिख फिलासफर सिदार कपूर सिंग वान टूवन गलबाच भी कहन दे सन कुछ इंटर्व्यू से विच जिस दा हर बजूरग, हर सिंग, हर सिंगनी, हर पुजंगी, हर पुजंगन ओ लड़दा, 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 सारी कौम ही इतिहास दे सफाय हस्ती तो मिट गई तक एवी बड़े मानवारी गाल होएगी पर जिस जलानत दे विच, जिस बेपती दे नाल, जिस तरीके देनाड आज जसी जो रहे हैं ए जोड़ा ए सिख दा काम नहीं है और ये कहा कि वो रोप हैंदे सान और गाल उन्हाने बेशब चुरासी तो बाद केई पर बहुत पहला उनीसो सत्रवें आच जदो वेंकूवर आए उन्हा जमाने आच आजे कोई 78 दा वाक्या नहीं सी हुए साथ पिंडा वाड़े वी सीन ते नहीं सान उबरे उन्हीं सु पंजटर शेतर दी गाल हुएगी वेंकूवर दे एक पब्लिक होज चिते उन्हा दा लेक्चर अरेंज कीता गया है वो अंग्रेजी दे विच बोलड़ा से उन्हाने क्योंके कुश गैर से क्वी सान पर उन् संभोधन होंदें अंग्रेजी दे विच क्या कि इफ सिट्स वोट फ्लिकल पावर यूर संथ और वेंस और यूर संस और विल भी दपियांस इन ऑफिसे और द्राइवर्स अफनु ओन्टार्डिश कार्स ऑर दवाच्मेन अफ हिंदू ओन्टेवर्स और वेंस इट्र अब रॉबर्स नथिंग मोर देंदे के जे तो हाड़े कोड पुलिटिकल पावर ना आई तब तो हाड़े बच्चे ते उना दे बच्चे ते अगों उना दे बच्चे जा दफ्तराज चपडासी लगे होंगे जहां हिंदुआ दी मलकीत वाड़े कारा दे ड्राइवर होंगे जहां हिंदुआ दी मलकीत वाड़े होटला दे बार चौंकी दार लगे होंगे जहां लिटेरे होनगे वेसाइड रॉबर्स एस तो वद के कुछ नहीं होनगे अज पंजाब वाल नजर मार लो इना निस्ताट साथ देविचे साड़ा की हाल कर दते है साड़े सिदान्त दा साड़ी होंद दा साड़ी जवानी दा और किस कदर साड़ी अज़मत दा अज पंजाब दी है बच्ची है जब पंजाब दे विच केड़ा कल्चर चल रहे है अज क्यों जया कल्चर सब्याचार दे ना थले वेचे आ जान दे अज इते बेशक कुछ सीमत गिनती दे विचने पर किते ना किते कोई शो चाल रहा होने पंजाब दे उनमें सिंगरां दे तकीना आलमा ओ सारे जिना ने उस लच्चर कल्चर दो जनम दते उधियां टिक्टावी विक्दियां ने हुना दिया हजारां दे घिनतीच पौँच भी जान दे ने हर साल हो ही लचर पुने दा वखावा हुंदे ते इस अब दी एक्सेप्टेंस उस सिख कौम वलों सिख पंथ वलों मैंनों कई वार सार गुर्बक सिंग गर्टी डीन रहने अगरी कल्चर इंवस्ट्री दे वो कहन कोई किसे कर रहा है कोई किसे नो चैलेंग करन त्यार नहीं कोई किसे नूग केंग दो तयार नहीं ति मैं क्लूट कर रहा है पैसिमिस्टिक नोट दे उत्ते नहीं उस होप दे उत्ते जेस्ता जिकर डॉक्टर टिलो ने कीता है कि हमेशा जदो असी वर्स्ट हालब चवी रहे पंथ नहीं गुरू दे उत्ते हमेशा आमना रखी है और सार कपूर सिंग बेशक नराश भी हुन दे सान पर फेरो कहन दे सान नहीं एक गुरू दा इकरार ना मैं पंथ देना असी जन्ने मर्जी डूंगे काड़े खूदे विच काड़े बोड़े खूच डिगे हुए गुरू सानू कड़े गए एक रार ना मैं गुरू कलगी तारदा पंथ खालसा खेती मेरी हूं संबाल करो तिसके लिए उस गुरू ने सानू अपनी खेती अपने पुतर अपना आपा खालसा मेरो रूप है खास खालसे में हूं करो नवास खालसा मेरो सत गुर पूरा खालसा मेरो सजण सूरा खालसा मेरी जान की जान खालसा मेरो प्रान को प्रान, खालसा मेरो मैं खालसे कर ओथ पोत सागर बंदेरो जे साट आसर आए ओट ये तकी है, तग्रू कलगी तर पातिशा ने उस विशवास देना, जे विशवास राए, संथ पंडराब मारे हैं ते उनना दे चंद साथी सिंगा ने हिंदोस्तान दी हकूमत तिन लख दे करीब पंजाब जफाज, पजा सथ हजार इन आपरेशन बार्डर सील, बारह हजार पंजाब दे पिंडाज, फिजिकल मुवमेंट दे उते वी पबंदी परे दस देते के चमकौर दी गड़ी, अजवी, हर सिख द राड़ गुरु कलगी तारते विश्वास रखके तुर दे, फिर हकूमता दे, तख्त कम देने, फिर उना तास दारां दे, तास खालसा खो लेंदे, और एही स्परेट अका तख़त दे सी, जे पहली लड़ाई अमरत सार दी, बाज उड़के होंदे, शाही फाज दे, गु ये तो ऑंसरान मन देने की जवाब देए, ते जवाब सी, ताज बाज सब हों हम लीनों, के तुसी बाज मंग दे हो, असी तो हड़ा ताज भी लेने, तो एह स्परेट है, अकाल तख़त दी, एह स्परेट है, पंज ककारी खालसे दी, एह स्परेट है, सिक विचार तारा द ती और आज बैट के सिर जोड के मैं समय नहीं भी इस मौके नो परदान करण दे लई गुर्दवारा रिच्मंड हिल कल्चरल सोसाइटी ते द्वापसिक एससेशन वदाई दे हकदार ने कि उन्हाने सानुए प्लेटफॉर्म दते और यह जे विचार चरचामा विचार आज मिले शत्रूते सब हो वैं मीत तो की यतन कीते जान के राजसी शक्ती मिले ताके दुश्मन सजन बन जान सत्गुरू रहमत करण पुरातन सिंगा दा विश्वास जो अजोग के जारूआ दा एकत्वी साल पहला जूजन वारे सिंगा दा और अज भी पारत पार्दिया बेशकु जेलाच बैठे ने पंजाब दिया सडकां ते ने सारे जमू किश्मीर दिया सडकां ते निकले सिक नौजवान में जड़े राज करेगा खालसा ते खालसतान जंदा बाद दे नारे बुलंद कर देने ए विश्वास सथ साबत होएगा दिली तख्त पर बहेगी आ आप गुरू की फाज च्छतर चुलेंगे सीस पर बड़ी करेगी मौच किसे भी कुल चुक लिए खिमा दिजाचनर वाहिद दूजी का खालसा वाहिद दूजी की फर्ख्त पर